दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन Army के तरफ से काफी बड़े मात्रा में व्हील्ड armoured fighting व्हीकलों को खरीदने को लेकर एक रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। और दोस्तों, इंडियन Army के इस रिक्वायरमेंट को देखते हुए दुनिया के कई सारे देशों के द्वारा अपने अपने आर्मर्ड व्हीकलों का ऑफर भारत के सामने रखा गया है। अब दोस्तों, भारत की तरफ से भी अगर देखा जाए तो Army के जरूरतों को पूरा करने के लिए व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म का डेवलपमेंट किया गया है, जिसके निर्माण का काम टाटा ग्रुप के बाद अब महिंद्रा की तरफ से किया जा रहा है और आने वाले समय में एल एन टी भी अपने खुद के वर्जन को बनाएगा। पर इंडियन Army के व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्मों के जरूरतों को देखते हुए भारत के सामने जो सबसे बड़ा ऑफर है वो असल में अमेरिका के तरफ से किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के द्वारा भारत के सामने अपने Stryker आर्मर्ड व्हीकलों का ऑफर रखा गया और वो भी मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत। हालांकि दोस्तों, अब रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका के अलावा जर्मनी की तरफ से भी अपने Boxer आर्मर्ड व्हीकल और फ्रांस की तरफ से अपने वी वी आई सी व्हीकलों का भी ऑफर भारत के सामने रखा गया है। मतलब अब इंडियन Army के व्हील्ड आर्मर्ड व्हीकलों के रिक्वायरमेंट के लिए भारत, अमेरिका और फ्रांस के बीच में एक तरीके का घमासान चलेगा। बेसिकली दोस्तों, इंडियन Army के तरफ से जो व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्मों को परचेस किया जाएगा वो एट बाई एट प्लेटफॉर्म होना चाहिए और पहाड़ी एरिया में इस्तेमाल लायक होना चाहिए। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक ये भी दावा किया जा रहा है कि इंडियन Army करीब करीब ऐसे सात सौ व्हीकलों को खरीदना चाहता है, जबकि आने वाले समय में इंडियन Army की तरफ से इससे भी और अतिरिक्त मात्रा में व्हीकलों को परचेस किया जा सकता है। और इंडियन Army के इस रिक्वायरमेंट को देखते हुए भारत के दो डोमेस्टिक कंपनी मतलब टाटा और महिंद्रा कंपनी के तरफ से ज्वाइंटली डीआरडीओ के साथ व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म का डेवलपमेंट किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, टाटा और महिंद्रा के सामने जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है अमेरिका के जनरल डायनेमिक के तरफ से निर्माण किया हुआ Stryker व्हीकल। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि अमेरिका अब भारत को इन व्हीकलों के संपूर्ण ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए तैयार है। हालांकि दोस्तों, खाली ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी ही इन व्हीकलों के टेंडर को हासिल करने के लिए काफी नहीं है, बल्कि टेक्नोलॉजिकली भी व्हीकलों को सुपीरियर होना चाहिए। और डीआरडीओ की तरफ से अपने व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म को लेकर दावा किया जा रहा है कि ये Stryker व्हीकलों के मुकाबले में हल्का होगा, जिससे कि इसके मैन्यूवरेबिलिटी काफी अधिक होगा। वहीं पे दोस्तों, अगर Stryker व्हीकलों को देखा जाए तो इसके जो कॉम्बैट एक्सपीरियंस है वो काफी अधिक है और यह अब तक कई सारे लड़ाइयों में इस्तेमाल हो चुका है, जिसके कारण इसे एक कॉम्बैट प्रूवन व्हीकल कहा जा सकता है। हालांकि दोस्तों, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन जो है वो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पे निभाएगा, लेकिन इसके अलावा भी कई तरीके के अन्य फैक्टर भी है जिसे कि जांचना जरूरी है, जैसे कि दोस्तों कॉस्ट फैक्टर। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि डीआरडीओ के जो व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म है वो डोमेस्टिकली डेवलप किया हुआ हथियार होने के कारण किसी भी अन्य इस तरीके के हथियार के मुकाबले में काफी कॉस्ट एफिशिएंट मतलब काफी सस्ता होगा। जबकि दोस्तों, इसके अलावा जो दूसरा फैक्टर है वो है इंडिजीनियस कंटेंट। अब दोस्तों, देखा जाए तो भारत की तरफ से हथियारों को खरीदने के पीछे केवल मात्र मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को ही नहीं रखा गया है, बल्कि साथ ही साथ विदेशी हथियारों में डोमेस्टिक कंपोनेंटों को भी इस्तेमाल करने के बातों को रखा गया है। और हथियार अगर स्वदेशी हो तो ऑब्वियसली इसमें डोमेस्टिक जो कंपोनेंट है वो अधिक होगा, जो कि इस टेंडर को जीतने में सबसे अधिक मदद करेगा।
और दोस्तों, इसके अलावा लोकल सपोर्ट और मेंटेनेंस भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि विदेश से हथियार खरीदने के बाद अगर इसके मेंटेनेंस और इसके स्पेयर पार्ट्स को लेकर इशू आता है तो ये हथियारों के लिए सबसे बड़ा चैलेंज हो सकता है। और दोस्तों, इन कारणों की वजह से भारत की तरफ से मेक इन इंडिया जैसे इनिशिएटिव और आत्मनिर्भर भारत संकल्प को उठाया गया है और इस कारण की वजह से भी व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म मतलब डीआरडीओ के व्हीकल को आगे माना जा रहा है। जबकि दोस्तों, वहीं पे अगर देखा जाए तो डीआरडीओ के व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म और जनरल डायनामिक के Stryker व्हीकलों के अलावा भारत के सामने और दो व्हीकलों का भी ऑफर है, जिनमें जर्मनी के तरफ से निर्माण किया हुआ Boxer armoured fighting vehicle और फ्रांस के तरफ से निर्माण किया हुआ वीवीसीआई जैसे व्हीकल भी शामिल है। और दोस्तों, इन चारों व्हीकलों को आर्मर्ड व्हीकल के मामले में state of the art cutting edge technology वाले व्हीकल माना जाता है। पर दोस्तों, चारों व्हीकलों में काफी अधिक डिफरेंसेस भी है और चारों को अगर देखा जाए तो ये एक दूसरे से अलग भी है। फिलहाल अगर इन व्हीकलों के आकार को देखा जाए तो भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म के लंबाई करीबन 8 मीटर और चौड़ाई करीब करीब 2.99 मीटर है, तो वहीं पे हाइट करीबन 3.5 मीटर है। जबकि अमेरिका के Stryker व्हीकल के लंबाई 7.27 मीटर, चौड़ाई 2.95 मीटर और ऊंचाई करीबन 2.38 मीटर है। जबकि फ्रांस के वीवीसीआई का लंबाई 7.6 मीटर, चौड़ाई करीबन 2.98 मीटर और ऊंचाई करीबन 2.3 मीटर है। और जर्मनी का Boxer का लंबाई करीबन 7.92 मीटर, चौड़ाई 3 मीटर और ऊंचाई करीब करीब 2.3 मीटर है। और दोस्तों, इससे अंदाजा लग रहा है कि ये जो व्हीकल है चारों ही लगभग एक ही समान आकार का है। जबकि वहीं पे दोस्तों अगर इसके कैपेसिटी को देखा जाए तो भारत के व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म के कैपेसिटी करीबन टू प्लस नाइन मतलब दो क्रू मेंबर और नाइन पैसेंजर का है, तो वहीं पे Stryker का कैपेसिटी थ्री प्लस एट और वीवीसीआई का कैपेसिटी थ्री प्लस एट और एपीसी Boxer का कैपेसिटी थ्री प्लस सेवन है। मतलब दोस्तों, भारत के व्हीकल को ऑपरेट करने के लिए भी कम क्रू मेंबर का जरूरत होता है और इसका कैपेसिटी मतलब पैसेंजर्स कैपेसिटी भी अन्य व्हीकलों के मुकाबले में अधिक है। जबकि दोस्तों वहीं पे अगर वजन को देखा जाए तो भारत के व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म का वजन करीबन 24.5 टन, जबकि Stryker का वजन 20.3 टन और वीवीसीआई का वजन करीबन 28.5 टन, जबकि Boxer का वजन करीबन 38 टन है। जिसका सिंपल मतलब यह है कि Boxer लगभग लगभग हल्के वजन के टैंकों से भी भारी है, जबकि भारत के व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म इन चारों व्हीकलों में वजन के मामले में दूसरे पोजीशन में है, जबकि वहीं पे Stryker व्हीकलों को अगर देखा जाए तो इसका वजन सबसे कम मतलब ये सबसे हल्का है। दोस्तों, इन व्हीकलों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों के अगर पावर को देखा जाए तो भारत के व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म में 600 हॉर्स पावर के एक इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिसके साथ ये जो व्हीकल है इसके वेट टू पावर रेशियो करीब करीब 23 एचपी पर टन है। जबकि अगर Stryker व्हीकल को देखा जाए तो इसमें थोड़ा कम ताकतवर इंजन मतलब 350 हॉर्स पावर के इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिसके सहारे इसके पावर टू वेट रेशियो करीबन 19.8 एचपी पर टन है, जबकि वहीं पे अगर फ्रांस के वीवीसीआई व्हीकल को देखा जाए तो इसमें इंजन के रूप में एक 550 हॉर्स पावर का इंजन का इस्तेमाल किया गया है और इसके पावर टू वेट रेशियो करीब करीब 21 एचपी पर टन है, जबकि Boxer व्हीकलों में एक 720 हॉर्स पावर के इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिसके सहारे इसके वेट टू पावर रेशियो करीब करीब 20 एचपी पर टन है। मतलब दोस्तों, इन चार व्हीकलों में सबसे ताकतवर इंजन तो Boxer में इस्तेमाल किया गया है, लेकिन इसका वजन अधिक होने के कारण इसके power to weight ratio Bharat के व्हीकल से कम है और सबसे अधिक पावर टू वेट रेशियो भारत के व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म का ही है। पर दोस्तों, इन सभी व्हीकलों के मुकाबले में भारत के जो व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म है, ये दो कैटेगरी में सबसे आगे है, जिनमें एक तो है एम्फीबियस परफॉर्मेंस, मतलब भारत के ये व्हीकल ही केवल मात्र एक ऐसा व्हीकल है जो कि लैंड और एम्फीबियस दोनों ही वॉरफेयर में इस्तेमाल हो सकता है, मतलब ये पानी के ऊपर भी तैर सकता है, जबकि बाकी व्हीकलों में ऐसा कोई सा भी व्हीकल नहीं है जो कि पानी को पार कर सके। और बाकी रहा दूसरा कैटेगरी तो वो है न्यूक्लियर सेंसर। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि बाकी तीनों व्हीकलों में न्यूक्लियर सेंसर्स इस्तेमाल नहीं हुआ है, लेकिन भारत के व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म में न्यूक्लियर सेंसर्स का इस्तेमाल हुआ है। हालांकि दोस्तों, हथियारों के मामले को अगर देखा जाए तो इन व्हीकलों में लगभग सेम टाइप के ही हथियारों का इस्तेमाल होता है। और दोस्तों, ये हथियार 30 से 40 मिलीमीटर के कैनन और 7.62 मिलीमीटर और 12.7 मिलीमीटर के गन है, जबकि इसके अलावा कुछ व्हीकलों में 105 मिलीमीटर के टैंक के कैनन को भी लगाया जा सकता है। और रिपोर्ट के मुताबिक भारत के व्हीकलों में भी ऐसे गनों को लगाने को लेकर तैयारी किया जा रहा है। पर दोस्तों, इसके अलावा इंडियन Army के टेंडर के एक खास बात यह भी है कि इन व्हीकलों का इस्तेमाल पहाड़ी एरिया में, मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक हिमालयन बॉर्डर में किया जाना है, जिसका मतलब यह भी है कि इन व्हीकलों को हाई ऑल्टीट्यूड ऑपरेशन के लिए भी कैपेबल होना चाहिए, मतलब अधिक ऊंचाई में जहां पे काफी अधिक ठंड है और ऑक्सीजन कम है, वहां पे भी इन व्हीकलों के इंजनों के ऑपरेशनल कैपेबिलिटी होना चाहिए। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका के द्वारा अपने व्हीकलों को उस मुताबिक ढाल के भारत को देने का ऑफर किया गया है। हालांकि अन्य देशों के ऑफरों में ऐसा कुछ बात है कि नहीं अब तक सामने नहीं आया है। जबकि भारत के अगर व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म को देखा जाए तो इसे डेवलपमेंट के दरमियान से ही इस तरीके से बनाया जा रहा है कि ये हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में काम कर सके। जबकि दोस्तों, हाई ऑल्टीट्यूड और पहाड़ी एरिया के लिए व्हीकलों का हल्का होना भी जरूरी है और इसके पावर टू वेट रेशियो भी अधिक होना जरूरी है। और इस मामले में अगर देखा जाए तो Stryker व्हीकलों का वजन तो हल्का है, लेकिन पावर टू वेट रेशियो कम है, जबकि भारत के व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म के पावर टू वेट रेशियो सबसे अधिक है और ये Stryker व्हीकलों से थोड़ा ही वजनी है, जबकि बाकी जो दो व्हीकल है ये असल में भारत के व्हीकल के मुकाबले में अधिक भारी है। दोस्तों, इसके अलावा अगर इन व्हीकलों के रफ्तार को देखा जाए तो भारत के व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म के ऑन रोड मैक्सिमम स्पीड करीबन 100 किलोमीटर है, जबकि पानी के ऊपर ये 10 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है। Stryker व्हीकल के अधिकतम स्पीड 97 किलोमीटर पर आवर है, जबकि वीवीसीआई का भी अधिकतम स्पीड करीबन 100 किलोमीटर पर आवर है। जबकि Boxer व्हीकलों को अगर देखा जाए तो ये ऑन रोड कंडीशन में करीबन 130 किलोमीटर पर आवर के अधिकतम रफ्तार में दौड़ सकता है। हालांकि दोस्तों ये जो ऑन रोड स्पीड है ये पहाड़ी एरिया में मतलब हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में शायद ही इन व्हीकलों को काम आए। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के जो व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म है मतलब टाटा के तरफ से और महिंद्रा के तरफ से बनाए जाने वाले जो व्हीकल है, क्या ये विदेशी कंपनियों के तरफ से निर्माण किया हुआ इन व्हीकलों को टक्कर देकर इंडियन Army के टेंडर को जीत सकेगा या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।